अगर राम में दम है तो आज कोरोना समाप्त कर दे, शिव में दम है, देवी देवताओं में दम है, कोरोना को, इस महामारी को विश्व से ख़त्म करें। लेकिन ऐसा कोई देवी देवता में ऐसा क्षम सामर्थ्य को होता ही नहीं है।
हेलो फ्रेंड्स, मैं gautam kumar आप सबको एक बार फिर से Arjak sangh के ऑफिशियल टीवी चैनल में स्वागत करता हूं। साथियों, एक बार फिर से मेरे साथ माननीय arun kumar gupta जी जुड़ गए हैं, जो Arjak sangh बिहार प्रदेश अध्यक्ष है, और आज उनसे बड़े ही गहरी विषय पे बात करने वाला हूं। आज माननीय arun kumar gupta जी से हम लोग जानेंगे कि अभी जो हमारे देश की स्थिति बनी हुई है, कोरोना वायरस और इस महामारी से सारे लोग प्रभावित हो रहे हैं, जूझ चुके हैं, और इसी बीच एक न्यूज आ रहा है कि अयोध्या में जो राम मंदिर बन रहा था, इस पे बीच में कुछ विवाद भी हुआ था क्योंकि वहाँ पे बुद्ध के अवशेष मिलने लगे थे, लेकिन फिर भी उनकी सरकार है, उनका सत्ता है, उनका राज है, तो वे इस बात को दरकिनार करते हुए 5 तारीख को वे वहाँ पर शिलान्यास करने वाले हैं, यानी राम मंदिर का उद्घाटन करने वाले हैं। और आज देश की हालत को देखते हुए आ, क्या करना चाहिए था इन प्रधानमंत्री को और क्या नहीं करना चाहिए था, और आज पूरा भारत देश को छोड़कर पूरा देश दवाई खोजने में लगा है, और आज यहाँ जो देश के प्रधानमंत्री हैं andhvishwas pakhand में डूबकर आज भी भगवान खोजने में लगे हुए हैं। तो इन सारी विषयों पर प्रकाश डालते हुए हमारे जितने भी मूल निवासी भाई साथी हैं उनको कुछ मैसेज दे, और मैसेज के माध्यम से प्रधानमंत्री तक मैं चाहता हूं कि इस वीडियो को पहुंचाऊं और ताकि वे इन सब चीज़ों पर ध्यान दे सके। तो कुछ इसके बारे में बताइए।
देखिए, पूरा विश्व कोरोना महामारी से आक्रांत है और कोरोना कहर बन करके विश्व के मानव समुदाय को मतलब कि मार रहा है। ऐसी परिस्थिति में हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और सत्ताधारी दल दवा का इन्वेंशन खोज नहीं कर रहे हैं, दुआ का वो खोज कर रहे हैं और साथ साथ भगवान का खोज कर रहे हैं और भगवान का मंदिर का निर्माण करने जा रहे हैं। तो मैं कहूँगा कि माननीय प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी, अगर सद्बुद्धि उनकी होगी तो ये मुकर जाएं, अपने हाथ से न करें, नहीं तो आने वाला समय में मोदी जी को बकसने वाला नहीं है इस समय। जिस दिन यहाँ का 90% मूलवासी अर्जक समझ, समझ जाएगा विषय, 90% को ये हिंदू बना करके एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, शोषण कर रहे हैं, इनका समर्थन ले लिया कि मैं भी चाय बेचने वाला हूँ, मैं भी पिछड़े वर्ग से आता हूँ, लेकिन ये पिछड़े वर्ग के हैं नहीं, चूँकि पिछड़े वर्ग के होते तो पिछड़े वर्ग का कर्पूरी ठाकुर और जगदेव प्रसाद अंबेडकर के जैसा रहनुमा कुछ न कुछ कितना हो कोई पिछड़ा का नेतृत्व करेगा तो कम से कम वो पिछड़े का साइड जरूर लेगा।
होता
अगर पिछड़ा का साइड नहीं ले रहा है, पूंजीपति सामंतों का उस साइड ले रहे हैं, brahmanvad का साइड ले करके, जबकि अगर नरेंद्र मोदी जी को मैं नहीं कहना चाह रहा हूँ, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर हैं, देश के प्रधानमंत्री हैं, एवं पावर उनके पास है, इतिहास की जानकारी उनको प्राप्त करना चाहिए। इनसे तो लाख गुना अच्छा ज्योति बसु बंगाल का था, करुणानिधि, इन लोगों का स्पीच आया था बाबरी थी ये श्वेतबान रामेश्वर के ऊपर, एकदम ये काल्पनिक बात है, राम ज्योति बसु ने भी कहा था और करुणानिधि भी कहा था। राम जन्मभूमि का विवाद, तो उन लोगों ने तो स्पष्ट कहा कि भारत में भी, इतिहास में भी, मैं इतिहास पढ़ा हूँ, इतिहास की जानकारी है कि कोई प्रमाण प्रूफ, ऐतिहासिक कोई प्रमाण नहीं है कि राम भारत में पैदा हुआ हो। राम टोटल काल्पनिक एक खिस्सा कहानी है। इसको आमली जमा पहना करके, सत्य का जमा पहना करके ये चाह रहे हैं कि हम हिंदू माइन मतलब कि मानसिकता के लोगों को खुश करें और फिर प्राइम मिनिस्टर बने रहें। लेकिन जिस दिन ये लोग समझ जाएंगे कि हमारे पीठ में 90% बैकवर्ड दलितों के पीठ में ये नरेंद्र मोदी हमसे पावर लेकर के सत्ता में जा कर के बैकवर्ड के नाम पर हमारे पीठ में छुरा, हमारे समाज के इतिहास को कलंकित करने का काम किया, वो बुद्ध का सारा प्रमाण वहाँ है और राम का कोई प्रमाण नहीं है। तो राम का मंदिर बना रहे हैं जबकि दुनिया दवा के तरफ है। अगर राम में दम है तो आज कोरोना समाप्त कर दे, शिव में दम है, देवी देवताओं में दम है तो ये बंद कर दे कोरोना को, इस महामारी को विश्व से ख़त्म करे। लेकिन ऐसा कोई देवी देवता में ऐसा सामर्थ्य को होता ही नहीं है। अब अगर इस उद्घाटन 5 तारीख को उनके द्वारा उद्घाटन किया गया तो आने वाला नरेंद्र मोदी जी को मैं कहता हूं कि आने वाला समय आपका कलंकित समय होगा, अपमानित समय होगा और आपके सारे जीवन के सारे पहलुओं को कालिख से पोत दिया जाएगा और कोई बकसने नहीं जा रहा है, इतिहास कोई छोड़ने नहीं किसी को जा रहा। और बुद्ध के जगह पर आप राम बना रहे हैं, जबकि बुद्ध प्रमाणित चीज है। बुद्ध भारत का टोटल दार्शनिक पदार्थवादी सोच के दर्शन दिए। इतना ऊंचा विचार, सारा चीन बौद्धिस्ट बन गया। सत्य पर आज चीन जा रहा है, सत्य पर का पुजारी चीन बन करके दुनिया का सुपर पावर बन गया।
आशा है इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत सारी जानकारी प्राप्त हुई होगी। अगर आपके ही मन में कोई सवाल हो, अगर माननीय arun kumar gupta जी से जानना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं, अगर आप वीडियो के माध्यम से आप वीडियो के माध्यम से आप जानना चाहते हैं माननीय arun kumar gupta जी से, तो आप कमेंट कर दीजिएगा अपना टॉपिक, और अगले बार जब मैं माननीय arun kumar gupta जी के साथ मिलूंगा तो उस टॉपिक पर भी वीडियो बनाऊंगा और आप आसानी से उन सभी प्रश्नों का जवाब आप पा सकेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप और अपने परिवार का ध्यान रखें। जय अर्जक।